नमस्कार आप देख रहे हैं YRY 18 लाइव दोस्तो आज कल फिल्म अभिनेतरी आलिया भट की शादी को लेकर चर्चाई गरम है मीडिया में कयास लगाए जा रहे हैं कि दीपी का पादुकौन के बाद आलिया और अन्वीर भी शादी करने वाले हैं खुद आलिया ने कहा भी है कि शादी का मतलब ये नहीं कि आपके जिंद्गिक खतम हो गई और आप अभीनेन नहीं कर पाएंगी हालाकि आलिया ने अभी अपनी और अन्वीर की शादी के बारे में कुछ नहीं बोला है वे इस रिलेशनसिप पर हमेशा खामव सी रही हैं महेश वट और सोनी राजदान की बिटिया आलिया खुद को आदी जर्मन और आदी भारतिय बताती है आदी जर्मन बताने के पारे में उन्होंने मीडिया को जानकारी दी है कि उनकी नानी के पिता जर्मन थे और हिटलर के खिलाप थे हिटलर के खिलाप निकलने वाले एक अख़बार में वेक काम करते थे हिटलर ने उन्हें पकड़ लिया था और एक यातना सीविर में रखा था 25 वरस की आलिया भट बोलीवुड के स्मार्ट हिरोइन्स में गिनी जाती है आलिया भट ने अपने करियर के सुरुआ दो हजार बारा में फिल्म स्टूटेंट अफ दी एर से की थी इसके पहले वे चाइल्ड एक्टरस के तोर पर प्रिती जिंटा और अक्षेकुमार के साथ फिल्म संघर्स में काम कर चुकी थी हाली में गिने गए एक सर्वे में उनको 10 परभावसाली भारतियों की लिस्ट में सामिल किया गया है वे इस लिस्ट में सामिल होने वाली सबसे कम उम्मर की भारतियों है यूग गव इन्फुलेंसें इंडेक्स 2018 की एक रिसर्च के आधार पर ये लिस्ट बनाई गई है ये लिस्ट जावरुकता पसंद भरो से और किसी एक छेत्र में किसी के परभाव के आधार पर की जाती है लिस्ट में आलिया नोवे पाइदान पर है अभिताब बच्चन नंबर वन तो दिवी का पादुकॉन दूसरे नंबर पर है इस लिस्ट में महिन सिंग धोनी, सचिन तैंदुलकर, अक्षक मार, विराट कोहली, आमिर खान, सारुक खान और प्रेंका चोपडा ने जगे पाई है तो दोस्तों यह थी अभिनेतरी आलिया भट के बारे में कुछ बाते आप बने रहे बायर वाई एटी लाइव के साथ होलिवड, वोलिवड और देश विदेश की महन हस्तियों के बारे में जानकारी के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्योंबाद